नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल Alok's vlog पर। दोस्तों, आज मैं अपने इस aglaonema के प्लांट को रिपोर्ट करने वाला हूं और बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट भी आ रही थी कि अगर आपने aglaonema के प्लांट की repotting वीडियो बनाई हो तो वो हम लोगों को बताइए। तो बार बार लोगों को जो है जाकर पीछे की वीडियो सजेस्ट करना और सर्च करना मेरे लिए भी काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जा रहा था। तो मैंने सोचा कि अभी इसको मुझे रिपोर्ट करना है, तो इसकी repotting के साथ साथ जो है इसकी पूरी केयर टिप्स आप लोगों के साथ जो है वो शेयर कर देते हैं। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, ये आपका पौधा जो है ये इंडोर प्लांट है। इसको जो सनलाइट आपको देनी है, या तो पूरे दिन की इनडायरेक्ट सनलाइट इसको अच्छे से मिले तो वो अच्छा है। घर के अंदर अगर आप इसको रख रहे हैं तो खिड़कियों वगैरह के पास जहाँ कर जहाँ पर छन कर धूप आती है वो इसके लिए अच्छा है। या फिर आप इसको ऐसी जगह पर रख रहे हैं जहाँ पर आपको मतलब घर के उसी पोर्शन में प्लेस करना है, उसी पोर्शन की खूबसूरती को बढ़ाना है जहाँ आप चाहते हैं, तो जहाँ बिल्कुल भी धूप नहीं आती है, तो आप इसको इसको मंथ में तीन बार या दो बार निकाल कर धूप दिखाना आपके लिए ज़रूरी हो जाएगा। बहुत सारी वैरायटीज़ मेरे पास भी aglaonema की हैं, कुछ मेरी विंटर के अंदर जो है मैंने ऑनलाइन मंगाए थे तो वो ख़राब भी हुए, आ, क्योंकि वो नवंबर में मुझे रिसीव हुए थे और उसके बाद उनकी डोरमेंसी आई, डोरमेंसी में उनके अंदर बिल्कुल भी ग्रोथ नहीं हुई और इधर जब फेब का मंथ आया तो थोड़ा उनके अंदर जो है वो डलनेस आनी शुरू हुई। फिर भी जो है मैंने उनको रिपोर्ट कर लिया है, देखते हैं कितना अच्छा वो कर पाते हैं। और ये प्लांट मैंने नर्सरी से लिया था, मैंने आप लोगों के साथ शेयर भी किया था। इसके अंदर मुझे जो दिख रहा है एक प्लांट शायद मुझे एक्स्ट्रा मिल जाए। ये जो लगा हुआ है जिस सॉइल के अंदर, ये कोकोपीट है, इसकी सॉइल भी बहुत अच्छी है, तो बहुत ज़्यादा इसको मैं डिस्टर्ब नहीं करने वाला हूँ। सॉइल रिक्वायरमेंट की बात करी जाए तो इसको ऐसी सॉइल पसंद होती है जिसके अंदर मॉइस्चर भी होल्ड हो और ड्रेनेज भी उसका अच्छा हो। मैं जो आपको सॉइल मिक्सचर बताऊंगा उसके अंदर 35% आप जो है कोकोपीट का इस्तेमाल कीजिए, 35% आप कंपोस्ट का इस्तेमाल कीजिए और जो 30% उसके बाद बचता है उसमें 15% आप गार्डन सॉइल का इस्तेमाल कर सकते हैं और 15% आप जो है सैंड का इस्तेमाल कीजिए। इस तरीके से जो मिट्टी तैयार होगी वो अच्छे से मॉइस्चर को भी होल्ड करेगी, सॉफ्ट होगी, हल्की होगी और उसके अंदर का जो ड्रेनेज होगा वो भी अच्छा होगा, एक्स्ट्रा मॉइस्चर उसके अंदर होल्ड नहीं करेगा। तो ऐसे ही मैं सॉइल मिक्सचर जो बनाता हूँ, मैंने अभी सॉइल मिक्सचर बनाकर रखा भी हुआ है, उसके अंदर मैंने यही चीज़ इस्तेमाल की है। मैंने कल फिडल लीफ फिच को आप लोगों को मतलब आज ही शायद वो वीडियो गई हो, रिपोर्ट करके दिखाया था, तो उसके अंदर मैंने वन फोर्थ वन फोर्थ सारा कुछ ले रखा था। बाद में मैंने इसके लिए सॉइल मिक्सचर जो बनाई है उसमें thirty five percent garden soil है, आ, मतलब कंपोस्ट है, और 35% कोकोपीट और 30% पे वो दोनों है। साथ ही साथ मैंने इसके अंदर कुछ राइस हस्क भी मिक्स किया मिक्स किया है। मैं जैसा कि अपने सारे aglaonema के प्लांट में मैंने थोड़ा राइस हस्क जरूर डाला है, उसके अंदर इनकी रूट्स का जो डेवलपमेंट होता है वो काफ़ी अच्छा हो पाता है।
और उसके बाद मैंने एक चम्मच जो है वो जाइम का इस्तेमाल किया है और साफ के फंजीसाइड के भी उसके अंदर मैंने डाल रखे हैं। तो ये इतना कुछ करके मैंने सॉइल मिक्स तैयार किया है। बात अगर वाटरिंग की करी जाए तो मॉइस्चर लविंग प्लांट है, मैंने आप लोगों को बताया आसपास के वातावरण में भी इसको ठंडक पसंद होती है। तो पानी मतलब वाटरिंग जो है आपको इसकी इरेगुलरिटी नहीं रखनी है, ना ही ज़्यादा होना चाहिए पानी और ना ही पानी कम होना चाहिए। दोनों ही समस्याएं जो है आपके इस पौधे के लिए उत्पन्न कर सकते हैं। अगर आप पानी कम देते हैं तब भी आपका पौधा ख़राब हो सकता है, वहीं पर पानी अगर ज़्यादा होता है तो भी आपका पौधा ख़राब होकर मर सकता है। रूट रॉट का शिकार बहुत जल्दी हो जाता है ये। बात फर्टिलाइज़र रिक्वायरमेंट की हुई तो साल भर में दो बार आपको इसको अच्छी क्वांटिटी में सॉइल सॉलिड फर्टिलाइज़र देना है। अभी जैसे कि इसके लिए मतलब ग्रोथ का टाइम शुरू हो रहा है तो आप तीन से चार मुट्ठी इसको जो है कंपोस्ट दे दीजिए और उसके अंदर आप जाइम फर्टिलाइज़र डाल सकते हैं। सीवीड आपके पास हो तो वो डाल सकते हैं। साथ में जो है फंजीसाइड का भी इस्तेमाल एक चम्मच जो है उस फर्टिलाइज़र को देते समय आप ज़रूर कीजिए। बाद में हर तीसरे मंथ जो है आप थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में, जहाँ पर मैंने यहाँ पर तीन चार मुट्ठी बताया, आप एक मुट्ठी फर्टिलाइज़र जो है ऊपर की लेयर में डाल दीजिए। और लिक्विड फर्टिलाइज़र की बात करी जाए तो पत्तों के ऊपर स्प्रे करने के लिए आप कंपोस्ट का लिक्विड फर्टिलाइज़र बना सकते हैं, जो थोड़ा सेफ होता है, क्योंकि अगर जैसे हम लोग अदर लिक्विड फर्टिलाइज़र जैसे किचन वेस्ट वगैरह का बनाते हैं तो उसमें इनके फंगस लगने के चांसेस जो है उस फर्टिलाइज़र से होते हैं। अगर हम पत्तों के ऊपर स्प्रे करते हैं और रूट्स में वो चीज़ें हम जो है अप्लाई कर सकते हैं, मतलब मिट्टी के अंदर उस चीज़ को डाल सकते हैं। तो ये फर्टिलाइज़र जो है फ्रिक्वेंसी हमको रखनी है इनको अपने प्लांट को देने के लिए। तो ये है आपके प्लांट की सनलाइट, फर्टिलाइज़र, सॉइल और जो है वाटरिंग रिक्वायरमेंट। चलिए अब इसको रिपोर्ट करके दिखाते हैं। सबसे पहले तो मैं अपने इस प्लांट को निकालूंगा और ये जो जिस सॉइल के अंदर लगा हुआ है ये बहुत ही हल्की सी सॉइल है। यहाँ पर देखिए निकालते समय ही इसकी इतनी सॉइल जो है यहाँ से साइड से निकल गई, क्योंकि ये प्योर कोकोपीट के अंदर जो है पौधा लगकर मुझे मिला हुआ था। और ये साइड से मुझे लग रहा है एक प्लांट जो है इसका बड़ी आसानी से ये निकल कर तैयार हो गया। तो दो को तो मैं एक पॉट के अंदर डालूंगा और ये जो सिंगल एक प्लांट निकल के आया है इसको मैं किसी दूसरे पॉट के अंदर लगाऊंगा। तो बड़ी आसानी से निकल गया, इतनी आसानी से निकलने की उम्मीद नहीं थी। थोड़ी थोड़ी सी जो ये कोकोपीट इसके अंदर ज़्यादा लगी हुई है इसको मैं हटाऊंगा, क्योंकि ये रेड सॉइल के साथ मिलाकर जो है ये सॉइल मिक्सचर प्रिपेयर किया गया है। तो चलिए थोड़ा थोड़ा करके मैं हटा लेता हूँ और जो है जो मेरी दूसरी सॉइल है उसके अंदर मैं इसको रिपोर्ट कर लेता हूँ। और दोस्तों मुझे repotting में काफ़ी ज़्यादा लेट हो गया, क्योंकि इसकी सॉइल जब मतलब निकल गई काफ़ी ज़्यादा, तो जब मैं इसको मैंने अलग करके रखा, कुछ देर बाद आके देखा तो पूरी सॉइल जो है वो छोड़ चुकी थी। तो मैंने अच्छे से वॉश करके जो है इसको लगाना सही समझा। यहाँ से देखिए नए नए फुटाव हो रहे हैं, इसके अंदर भी हो रहा है, इसके अंदर भी हो रहा है। तो जल्द ही ये मतलब जैसे पहले दिखते थे खूब घने से वैसे ही बन जाएंगे। ये मेरा सॉइल मिक्सचर मैंने बनाकर रखा हुआ था ऑलरेडी। इसके अंदर 35% जो है कोको पीट है, 35% कंपोस्ट है, 15% आपकी जो है गार्डन सॉइल है और 15% जो है सैंड मिक्स किया है। और उसी क्वांटिटी को ध्यान में रखते हुए लगभग जो है 5 से 6 मुट्ठी मैंने इसके अंदर राइस हस्क भी डाल रखा है। और ये इसको अच्छे से वाश कर लिया है। इसको किसी तरीके का फंगस ना लगे इस वजह से मैंने इनके अंदर 2 चम्मच, क्योंकि 2 पॉट के अंदर मुझे डालने हैं इनको, तो 2 चम्मच मैंने इसके अंदर साफ का फंजीसाइड डाला है और 1 चम्मच मैंने इसके अंदर जाइम फर्टिलाइज़र मिलाकर ऑलरेडी रखा हुआ है। और जो पॉट मैं इस्तेमाल करने वाला हूँ ये 8 इंच का प्लांटर है। इसमें काफ़ी सारे ड्रेनेज होल भी मैंने नीचे की साइड में बना लिए हैं और इसको अच्छे से कवर करेंगे और ये सॉइल मिक्सचर डालकर इसको रिपोर्ट करेंगे। और यहाँ पर आपको नज़र आ रहा होगा मैंने ठीकड़ियों से बीच वाला पोर्शन कवर कर दिया और ईंट के जो बारीक बारीक टुकड़े थे उनसे ये साइड के पोर्शन जो है मैंने कवर कर दिए। अब ये मतलब मिट्टी डालने के लिए हमारा प्लांटर तैयार हो चुका है और मिट्टी को डालते जाएंगे, दूसरे हाथ से इनको अच्छे से दबाते जाएंगे। और मिट्टी हमको ज़्यादा नहीं डालना, ऊपर से गुड़ाई भर की जगह और पानी देने भर की जगह जो है वो छोड़कर रखनी है। मतलब पानी जब दें तो थोड़ी देर के लिए जो है थोड़ा पानी इसके अंदर भर सके और बाद में भी अगर फर्टिलाइज़र वगैरह अप्लाई करते हैं तो उसके लिए भी जगह होनी चाहिए। तो फटाफट इसको डालकर मैं रिपोर्ट कर लेता हूँ, फिर आप लोगों से बात करता हूँ। अब ये मेरे 2 प्लांट जो है वो रिपोर्ट हो चुके हैं और इनकी रिपोर्टिंग के बाद मेरे पास जो है लगभग एक प्लांटर की जितनी सॉइल मिक्सचर अभी भी बची हुई है। तो मैं सोच रहा हूँ मेरा एक पुराना aglaonema का प्लांट है जिससे मैंने कट करके एक न्यू कटिंग भी लगाई है, लिपस्टिक aglaonema है वो, तो उसको मैं रिपोर्ट कर देता हूँ इसी टाइप के प्लांटर के अंदर। इसके पहले वो छोटे 6 इंच के प्लांटर के अंदर पहले से लगा हुआ है। तो चलिए फ़िलहाल वीडियो को यहीं पर करते हैं एंड। मिलेंगे आप लोगों से किसी नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए bye bye and take care.